हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग Kc Sinha का क्लास 10 मैथ का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 को देखेंगे, अर्थात टोटल 3 क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। तो आइए, जिसमें सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। तो क्वेश्चन कहता है एक्स अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो निम्न बिंदु युग्मों से समदूरस्थ है। अब ये क्वेश्चन नंबर 5 में कुल 3 क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन 1, 2 और क्वेश्चन 3, जिसमें हम सबसे पहले 5 का 1 क्वेश्चन नंबर 5 का 1 को हल करेंगे, जिसका निर्देशांक 7, 6 और -3, 4 है, और कहता है कि x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो निम्न बिंदु युग्म से समदूरस्थ है। समदूरस्थ का मतलब होता है समान दूरी पर, अर्थात मान लीजिए कि x अक्ष, माना x अक्ष पर बिंदु, x अक्ष पर बिंदु x, 0 हो जाएगा। यहाँ x अक्ष पे कह रहा है तो x होगा और जो y है वो 0 हो जाएगा, अर्थात इसको हम कहें x, 0 और ये दो बिंदु हैं, एक 7, 6 और दूसरा -3, 4, और ये दोनों, अर्थात हम इसका कुछ नाम दे देते हैं O, A और ये B। तो समदूरस्थ का मतलब होता है कि OA बराबर है OB के। समदूरस्थ का मतलब होता है OA बराबर है OB के, अर्थात हम यहाँ सबसे पहले OA निकालेंगे। OA हम इसके लिए ये x1 और ये y1, इसको x2 और ये y2 कह देते हैं, और यहाँ इसमें दूरी सूत्र के फॉर्मूला का उपयोग होगा। तो OA बराबर रूट अंडर x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब यहाँ x2 का मान जो वो 7 है, माइनस x1 का मान x का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 6 है, माइनस y1 का मान 0 है, तो यहाँ हम 0 का स्क्वायर लिखेंगे और ये रूट है तो रूट कर देंगे। अब ये a minus B का होल स्क्वायर, तो यहाँ हम a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे। ये a square plus b square minus 2a into b, यहाँ a के जगह 7 है तो 7 लिखेंगे, b के जगह x है तो x, plus यहाँ 6 में से 0 घटाएंगे तो ये 6 का स्क्वायर हो जाएगा और ये रूट है तो रूट। अब ये x square माइनस 7 दूना 14x plus 7 का स्क्वायर 49 और प्लस 6 का स्क्वायर 36 हो जाएगा, और यहाँ रूट है तो हम रूट कर लेंगे। अब एक्स स्क्वायर माइनस ये 14x और 49 और प्लस 36 दोनों प्लस में तो जोड़ लेंगे, 9 6 15 के 5 हासिल 1, 4 और 4 8, ये 85 हो जाएगा और ये रूट है तो रूट रहेगा। अब हम क्या करेंगे, इसी प्रकार OB को निकालेंगे, OB को निकालेंगे तो यहाँ भी हमारा जो दूरी सूत्र का फॉर्मूला वो x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब चूंकि यहाँ हम लोग इसको x1 और y1 माने हैं तो अब हम b में भी इसको x2 और y2 मान लेते हैं। तो अब यहाँ x2 का जो मान होगा वो -3, तो -3 फॉर्मूला का माइनस तो माइनस लिखेंगे, x1 का मान x है तो यहाँ हम x का ये होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये y2 का मान 4 है तो 4 लिखेंगे, माइनस y1 का मान है 0, ये 0 का होल स्क्वायर और ये रूट है तो रूट ही रहेगा। अब यहाँ से हम माइनस को कॉमन कर लेते हैं तो 3 माइनस से जब कॉमन कर लेते हैं प्लस हो जाएगा और ये सॉरी यहाँ x होगा और ये होल स्क्वायर, ये पूरा का होल स्क्वायर होगा प्लस 4 में से 0 घटा लेंगे तो ये 4 का स्क्वायर और ये रूट है तो रूट। अब माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो ये बचेगा 3 जोड़ x का होल स्क्वायर और प्लस 4 का स्क्वायर 16 अंडर रूट। अब यहाँ a plus B का whole square, a plus b के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे तो OB बराबर हो जाएगा a square, यहाँ a के जगह 3 है तो 3 का स्क्वायर प्लस b के जगह x है x square plus 2a into b और यहाँ प्लस 16 है तो 16 लिखेंगे और यहाँ रूट है तो हम रूट कर देंगे। अब इसे हल करते हैं। सबसे पहले हम एक्स स्क्वायर को लिखते हैं प्लस 2 तिहाई 6x हो जाएगा और प्लस 3 का स्क्वायर 9 और ये 16 है तो 16 और रूट है तो हम रूट कर लेंगे। अब ये एक्स स्क्वायर प्लस 6x plus 16 और 9 ये 25 हो जाएगा और यहाँ रूट है तो रूट। चूंकि क्वेश्चन में कहा कि दोनों बिंदु एक दूसरे से समदूरस्थ है, मतलब समान दूरी पर है, इसका मतलब ये होता है कि ये जो OA है, OA बराबर है OB के, ये OA बराबर है OB के। तो अब यहाँ हम OA का मान लिखते हैं, तो OA का मान है root under x square minus 14x जोड़ 85 बराबर OB का मान यहाँ से लिखेंगे रूट एक्स स्क्वायर जोड़ 6x जोड़ 25। अब यहाँ हम दोनों तरफ वर्ग कर लेते हैं, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग कर लेते हैं हम। वर्ग करने के बाद देख रहे हैं स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा, यहाँ भी स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा, तो मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस 14x जोड़ 85 बराबर यहाँ भी एक्स स्क्वायर जोड़ 6x जोड़ ये 25 हो जाएगा। अब एक्स स्क्वायर LHS में भी है और एक्स स्क्वायर प्लस में भी, और दोनों समान चिन्ह, दोनों प्लस में, इसलिए कट जाएगा। अब हम एक्स वालों को एक तरफ करते हैं तो माइनस 14x, अब ये प्लस में है, जब इसको LHS में लेके आएंगे तो माइनस में 6x बराबर ये 25। अभी LHS में जब इसको RHS लेके जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। अब ये माइनस में 14 और माइनस 6 तो माइनस में 20x बराबर 85 से 20 घटा लेंगे तो माइनस में 60, माइनस माइनस कट गया, तो अब हमें ये मिला x बराबर 60 बटा 20। अब ये कट कर हो जाएगा 20 तिहाई 60, अर्थात x का जो हमें वैल्यू मिल गया वो 3, अर्थात x अक्ष पर जो बिंदु होगा वो 3 और 0 होगा, जिसे हम O माने हैं। X अक्ष पर जो बिंदु होगा वो 3 और 0 होगा। ये हमारा आंसर हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5 का 2। तो क्वेश्चन नंबर 5 का 2 है, यहाँ जो निर्देशांक दिया है वो 3, 2 और -5, -2 है। और यहाँ भी हमारा क्वेश्चन है कि x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो बिंदु युग्मों से समदूरस्थ है। तो यहाँ मान लेंगे कि x अक्ष पर जो बिंदु है वो x, 0 है और यहाँ से a 3 2 और -5 2 जो समदूरस्थ है। हम इसे O कह देते हैं और इसे A कह दिए और इसे B हो गया। अब हम क्या करेंगे, पिछले क्वेश्चन की तरह ही सबसे पहले हम OA निकालेंगे, फिर उसके बाद OB निकालेंगे और दोनों को बराबर करेंगे। तो हम OA निकालते हैं। फॉर्मूला जो हमारा दूरी का है वह x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। यहाँ हम इसको x1 y1 मान लेंगे, तो ये x2 और ये y2 हो जाएगा। अब हम मान को रखेंगे तो x2 का जो मान है वो 3 है माइनस x1 का मान x का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 2 माइनस y1 का मान 0 का होल स्क्वायर। अब यहाँ a minus B के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे हम। A minus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus 2a into b plus 2 में से 0 घटाएंगे तो 2 ही रह जाएगा, अर्थात ये 2 का स्क्वायर, और रूट है तो रूट कर लेंगे।
अब इसको हम सजा लेते हैं। एक्स स्क्वायर को पहले लिखेंगे, माइनस 2 तिहाई 6x plus 3 का स्क्वायर 9 और 2 का हो जाएगा 4। तो ये एक्स स्क्वायर माइनस 6x plus 9 4 13 और रूट है तो रूट। हम OA का मान निकालेंगे। अब हम OB का मान निकालेंगे। OB बराबर ये x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब यहाँ हम ये x1 y1, तो अब इसे हम x2 y2 कर लेते हैं। अब हम मान को रखेंगे तो x2 का मान -5 है, यहाँ -5 लिखेंगे, माइनस x1 का जो मान है वो x है, x का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान -2 है, माइनस y1 का मान 0 का ये होल स्क्वायर अंडर रूट है तो रूट कर लेते हैं। अब हम माइनस कॉमन कर लेंगे तो 5 जोड़ x पूरे का होल स्क्वायर करेंगे प्लस -2 से 0 घटा लेंगे तो -2 का ही स्क्वायर होगा और ये रूट है तो रूट। अब माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो बचेगा 5 जोड़ x का होल स्क्वायर प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस तो 2 का स्क्वायर 4 अंडर। अब ये a plus B का होल स्क्वायर का हम फॉर्मूला लगाएंगे तो होगा a square plus b square plus 2 a into b और प्लस 4 है तो 4 लिखेंगे और रूट है तो रूट। अब OB बराबर 5, हम पहले एक्स स्क्वायर को लिखते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस 5 दूना 10x, 5 का स्क्वायर 25 और ये प्लस में 4 है तो 4 लिखेंगे और ये रूट है तो रूट। अब ये एक्स स्क्वायर प्लस 10x और 25 4 29 का रूट हो जाएगा। क्योंकि क्वेश्चन कहा कि दोनों बिंदु एक दूसरे से समदूरस्थ है, इसीलिए OA बराबर हो जाएगा OB के। प्रश्न से OA बराबर OB। अब OA का मान यहाँ से रखेंगे root under x square minus 6x जोड़ 13 बराबर OB का मान लिखेंगे रूट अंडर एक्स स्क्वायर जोड़ 10x जोड़ 29। अब यहाँ हम रूट को खत्म करने के लिए दोनों तरफ वर्ग करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर अब रूट कर लेते हैं, स्क्वायर है यहाँ, अब स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर माइनस 6x जोड़ 13 बचेगा, बराबर का चिन्ह देंगे, फिर यहाँ स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर प्लस 10x जोड़ 29। अब इधर भी प्लस में एक्स स्क्वायर, इधर भी प्लस में एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो माइनस 6x, अब ये प्लस में है, जब इसको LHS में लेकर आएंगे तो माइनस में 10x बराबर 29, और ये प्लस में जब इसको RHS लेके जाएंगे तो ये माइनस में 13 हो जाएगा। अब माइनस 6 और माइनस 10 माइनस 16x और 29 से 13, 9 से 3 गया 6, 2 से 1 गया तो 1, अर्थात x बराबर माइनस 16/16 कट कर हो जाएगा माइनस 1।
हमें x का जो मान मिला वो -1 मिला, अर्थात x अक्ष पर जो बिंदु होगा वो -1, 0 होगा। ये हमारा आंसर हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5 का 3। क्वेश्चन हमारा है ये 2 - 5, 2 - 5 और -2 और 9, -2, 9। तो यहाँ भी हम x अक्ष पर बिंदु को x, 0 मान लेते हैं और इसे O कह देते हैं। और यहाँ से 2, ये 2 - 5 इसे हम A कह देते हैं और ये -2, 9 इसे हम B कह देते हैं। यहाँ भी हम OA निकालेंगे, फिर OB निकालेंगे और दोनों को बराबर करेंगे। तो पहले हम OA निकाल लेते हैं। OA बराबर root under x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। हम इसे x1 y1 और इसे x2 और इसको y2 कह देते हैं। अब हम मान को रखेंगे तो x2 का मान जो है वो 2 है तो 2 लिखेंगे, माइनस x1 का मान x है तो x का whole square plus y2 का मान -5 माइनस y1 का मान 0 का होल स्क्वायर अंडर ये रूट हो जाएगा। अब यहाँ a minus B का होल स्क्वायर का हम फॉर्मूला लगाएंगे तो हो जाएगा a square plus b square minus 2ab plus -5 और -0, ये -5 का ही स्क्वायर रहेगा, अंदर रूट है तो रूट कर लेंगे। अब एक्स स्क्वायर को हम पहले लिखेंगे और यहाँ माइनस है तो माइनस, 2 दूना 4, एक्स है तो एक्स प्लस 2 का स्क्वायर 4 प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा और 5 का हो जाएगा 25। अब ये एक्स स्क्वायर माइनस 4x plus 25 और 4 ये 29 रूट में हो जाएगा। हमें ये OA मिल गया। अब हम OB को निकालेंगे तो OB बराबर root under x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। ये x1 y1 तो ये x2 और ये y2 हो जाएगा। अब x2 का मान -2 माइनस x1 का मान x का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 9 माइनस y1 का मान 0 का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब यहाँ माइनस को कॉमन कर लेते हैं तो 2 माइनस से माइनस कॉमन किए तो प्लस और ये x का होल स्क्वायर प्लस 9 में से 0 घटाएंगे तो 9 रह जाएगा, स्क्वायर है तो स्क्वायर। अब माइनस का स्क्वायर प्लस होगा तो मिलेगा 2 प्लस एक्स का होल स्क्वायर प्लस ये 9 का स्क्वायर अंडर रूट। अब a plus B का होल स्क्वायर तो OB बराबर हो जाएगा a square plus b square plus 2ab plus 9 का स्क्वायर 81। रूट है तो यहाँ हम रूट कर लेंगे।
अब हम एक्स स्क्वायर को पहले लिखेंगे, 2 दूना 4x plus 2 का स्क्वायर 4 और 81 है तो 81 लिखेंगे। अब एक्स स्क्वायर जोड़ 4x plus 81 और 4 85 हो जाएगा। अब प्रश्न से चूंकि समदूरस्थ है तो OA बराबर हो जाएगा OB के। अब OA का मान लिख लेते हैं यहाँ से, रूट एक्स स्क्वायर माइनस 4x जोड़ 29 बराबर OB का मान एक्स स्क्वायर जोड़ 4x जोड़ 85 का रूट। यहाँ हम दोनों तरफ वर्ग कर लेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर हम वर्ग कर लेते हैं। वर्ग करने से दोनों तरफ रूट खत्म हो जाएगा, तो ये एक्स स्क्वायर माइनस 4x जोड़ 29 बराबर एक्स स्क्वायर जोड़ 4x जोड़ 85। अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर ये कट जाएगा चूंकि दोनों तरफ है, तो अब हमें मिलेगा माइनस 4x, अभी प्लस में ये आएगा तो माइनस 4x बराबर 85 और प्लस में 29 है, जब इसको RHS लेके जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। अब 4 और 4 माइनस में 8x हो जाएगा और 85 से 9 को घटा तो 15 से 9 गया, 15 से 9 गया तो 6 हो जाएगा और ये बच जाएगा 7 से 2 गया तो 5। अब x बराबर 56 बटा माइनस में 8, माइनस को ऊपर लिख दिए तो 8 सते 56, अर्थात x का जो मान हो जाएगा वो माइनस 7 हो गया। तो हमारा वो जो बिंदु होगा माइनस 7, 0, ये हमारा आंसर हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6 का 1। क्वेश्चन कहता है y अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो -5, -2 और 3, 2 से समदूरस्थ है। अर्थात यहाँ हम और y अक्ष पे कह रहा है, तो पिछला वाला जो हम लोग क्वेश्चन देखे हैं उसमें x अक्ष पे कह रहा था, मतलब x होगा और y 0, लेकिन यहाँ y अक्ष पे कह रहा है, इसका मतलब है होगा कि x 0 और यहाँ y होगा। और एक बिंदु यहाँ -5, -2 दिया है और दूसरा 3, 2 दिया है, तो इसको हम O कह देते हैं, इसको A कह दिए और इसको B कह दिए। तो अब समदूरस्थ है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर OA निकालेंगे, OB निकालेंगे और दोनों को हम बराबर कर देंगे। तो सबसे पहले हम OA निकाल लेते हैं। तो OA formula दूरी सूत्र का वो x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब यहाँ ये x1 y1 और ये x2 y2 हो जाएगा, तो x2 का मान -5, तो -5 माइनस x1 का मान 0 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान -2 माइनस y1 का मान y का होल स्क्वायर, रूट है तो यहाँ हम रूट कर लेंगे। अब -5 से 0 घटाएंगे तो ये -5 ही रह जाएगा, प्लस यहाँ माइनस कॉमन करते हैं तो ये 2 माइनस कॉमन की तो प्लस और ये y, और यहाँ एक और कोष्ठ करना आवश्यक है क्योंकि यहाँ एक और चिन्ह पहले से है। अब यहाँ रूट है तो रूट कर लेंगे। अब माइनस का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर 25, प्लस तो प्लस, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो ये बचेगा 2 प्लस वाई का होल स्क्वायर, और रूट है तो रूट कर लेंगे। अब ये 25 प्लस ए प्लस बी का whole square, a square plus b square plus 2ab, और यहाँ रूट है तो रूट कर लेंगे। अब यहाँ हम वाई स्क्वायर को पहले लिखते हैं, प्लस 2 दूना 4y और ये 25 प्लस 2 का स्क्वायर 4 हो जाएगा, तो ये वाई स्क्वायर प्लस 4y जो 25 4 29 ये रूट में हो जाएगा। अब इसी प्रकार हम OB निकालेंगे, तो OB इसका भी दूरी सूत्र x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। ये x1 y1, तो अब हम इसको x2 y2 मान लेते हैं। अब x2 का मान 3 है, 3 माइनस x1 का मान 0 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 2 माइनस y1 का मान y का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब यहाँ हम 3 से 0 घटाएंगे तो 3 ही रह जाएगा, 3 का स्क्वायर होगा प्लस ये 2 माइनस वाई का होल स्क्वायर, तो a minus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे, ये a square plus b square minus 2ab हो जाएगा, और रूट है तो रूट, ये OB बराबर होगा यहाँ। अब इसे हम सजा लेते हैं, तो वाई स्क्वायर माइनस 2 दूना 4y plus 3 का स्क्वायर 9 और 2 का हो जाएगा 4, रूट है तो रूट कर लेते हैं, वाई स्क्वायर माइनस 4y plus 9 4 13, और ये रूट है तो हम रूट कर लेंगे। अब समदूरस्थ कहाँ, तो OA बराबर हो जाएगा OB, तो अब OA का मान यहाँ से हम लिख लेते हैं, रूट अंडर वाई स्क्वायर जोड़ 4y जोड़ 29 बराबर OB का मान यहाँ से रूट वाई स्क्वायर माइनस 4y जोड़ 13। अब चूंकि दोनों तरफ रूट है तो यहाँ हम दोनों तरफ वर्ग करने पर हम वर्ग कर लेते हैं, इधर भी स्क्वायर हो जाएगा इधर भी स्क्वायर हो जाएगा। अब ये स्क्वायर से रूट खत्म, तो वाई स्क्वायर प्लस 4y जोड़ 29 बराबर वाई स्क्वायर माइनस 4y जोड़ 13, इधर भी वाई स्क्वायर इधर भी वाई स्क्वायर कट जाएगा, तो 4y अभी माइनस में, जब इसको LHS लेके आएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा बराबर 13। अब ये प्लस में है, जब इसको RHS लेके जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। अब 4y, sorry यहाँ 4 होगा, 4 और 4 8y हो जाएगा, और ये घटाएंगे तो 9 से 3 गया 6 और एक माइनस में हो जाएगा, तो y बराबर माइनस 16/8, काटेंगे तो माइनस में 2 हो जाएगा। अर्थात हमारा y अक्ष पर जो निर्देशांक होगा वो 0 माइनस 2 होगा। ये हमारा आंसर हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6 का 2। तो क्वेश्चन है y अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो 6 5 और -4, 3 से समदूरस्थ है। तो यहाँ भी y अक्ष पे कहता है, तो मान लेते हैं, माना y अक्ष पर बिंदु बराबर 0 और y हो जाएगा। चूंकि y अक्ष पे कह रहा है तो x 0 होगा, तो इसे भी हम यहाँ 0 और ये y लिख लेते हैं, और एक 6, 5 जो a है और दूसरा b है -4, 3। तो सबसे पहले हम OA निकालेंगे, फिर OB निकालेंगे। तो OA निकाल लेते हैं। हमारा दूरी सूत्र x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। तो यहाँ हम इसे x1 और y1, इसे x2 और इसको y2 मान लेते हैं। तो x2 का मान 6 माइनस x1 का मान 0 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 5 माइनस y1 का मान y का होल स्क्वायर, रूट है तो रूट। अब 6 में से 0 घटाएंगे तो 6 का स्क्वायर प्लस है तो प्लस का चिन्ह देंगे। अब a minus B का whole square, a square plus b square minus 2a into b, और रूट है तो रूट कर लेंगे। वाई स्क्वायर को पहले लिखेंगे, माइनस 5 दूना 10y plus 6 का स्क्वायर 36 और 5 का स्क्वायर 25, रूट है तो root. Y square minus 10y plus 6 5 11 का 1, 3 2 5 1 6 हो जाएगा, और ये रूट है तो रूट। अब हम इसी प्रकार OB निकालेंगे, दूरी सूत्र को लिखेंगे x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब ये x1 y1 तो ये x2 और ये y2 हो जाएगा। अब x2 का मान -4 माइनस x1 का मान 0 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 3 y1 का मान y का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब -4 से 0 घटाएंगे ना, -4 का whole square a minus b का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus 2a into b, और ये रूट है तो रूट। अब माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, और ये सबसे पहले हम वाई स्क्वायर को लिख लेते हैं, -2 तिहाई 6 वाई प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस 4 का हो जाएगा 16 और यहाँ 3 का हो जाएगा 9, रूट है तो रूट। अब वाई स्क्वायर माइनस 6 वाई और 16 9 25 का रूट हो जाएगा। अब इसे हम OA बराबर OB लिखेंगे। अब हम OB का मान यहाँ से लिख लेते हैं, रूट अंडर y square minus 10y जोड़ 61 बराबर OB का मान लिखेंगे root under y square minus 6y जोड़ 25। अब यहाँ हम दोनों तरफ वर्ग करने पर इधर भी हम वर्ग कर लेंगे, इधर भी। अब यहाँ स्क्वायर से रूट खत्म हो जाएगा तो वाई स्क्वायर माइनस 10y जोड़ 61 बराबर वाई स्क्वायर माइनस 6y जोड़ 25। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट जाएगा, माइनस 10y, अब ये माइनस में इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा और ये 25 इधर प्लस में इधर जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा। अब माइनस 10y और प्लस 6y तो माइनस में 4y हो जाएगा और ये 25 से जब हम माइनस में 61 है घटा 11 से 5 गया 6 और ये 5 से 2 गया तो 3 हो जाएगा, माइनस में माइनस माइनस कट गया तो y बराबर 36/4 अर्थात ये 9 चौका 36। तो हमें y अक्ष पर जो बिंदु मिला वो 0, 9, ये हमारा आंसर हो गया। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 का दूरी सूत्र का प्रयोग करते हुए जांच करें कि क्या निम्नलिखित बिंदुओं के समूह संरेखी है। इसमें सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है 3 5 1 1 -2 और -5। यहाँ हमें तीन निर्देशांक दिया है, यहाँ हम एक रेखा पे इसको सजा देते हैं, ए बी और ये सी। ए दिया है 3, 5, बी दिया 1 1 और सी दिया -2, 5। कहता है दूरी सूत्र का प्रयोग करते हुए हमें जांच करना है कि यह संरेख है या नहीं। दूरी सूत्र का प्रयोग, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए बी निकालेंगे। दूरी सूत्र का फॉर्मूला x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब ये x1 ये y1, तो ये x2 और ये y2 हो जाएगा। अब x2 का मान 1 माइनस x1 का मान 3 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 1 माइनस y1 का मान 5 का होल स्क्वायर। रूट है तो हम यहाँ रूट कर लेंगे। अब 1 में से 3 घटाएंगे तो माइनस में 2 का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस 1 में से 5 घटाएंगे तो माइनस में ये 4 का स्क्वायर होगा। अब माइनस का स्क्वायर प्लस तो 2 का 4 फिर प्लस 4 का स्क्वायर 16 और 16 4 ये 20 हो जाएगा और हम 20 को लिख सकते हैं 2 √5, अर्थात हमें ए बी मिल गया 2 √5। अब हम BC निकालेंगे। BC बराबर यहाँ भी दूरी सूत्र x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब चूंकि हम BC निकाल रहे हैं तो अब हम इसे x1 और y1 और इसे हम x2 और y2 कर लेते हैं।
तो x2 का मान -2 माइनस x1 का मान 1 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान -5 माइनस y1 का मान 1 का होल स्क्वायर, और रूट है तो रूट कर लेते हैं। अब -2 माइनस 1 माइनस 3 का स्क्वायर प्लस -5 माइनस 1 माइनस 6 का स्क्वायर, और ये रूट है तो रूट, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा 3 का 9 प्लस माइनस का प्लस 6 का हो जाएगा 36 अंडर रूट। अब इसे हम जोड़ लेते हैं, 36 9 45 हो जाएगा और 45 का हो जाएगा 3 √5। तो हमें BC मिल गया 3 √5। अब हम AC निकालेंगे। AC बराबर x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब यहाँ ये a और c निकालें तो x2 का मान -2 माइनस x1 का मान 3 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान -5 माइनस y1 का मान 5 का होल स्क्वायर, और रूट है तो रूट। अब -2 माइनस 3 माइनस 5 का स्क्वायर प्लस माइनस 5 माइनस 5 माइनस 10 का स्क्वायर, और रूट है तो रूट। अब माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा 5 का 25 प्लस माइनस का प्लस 10 का हो जाएगा 100, अर्थात ये हो जाएगा 125। और 125 को हम लिख सकते हैं 5 √5, अर्थात AB हमें मिल गया 2 √5, BC मिल गया 3 √5 और AC मिल गया 5 √5। तो संरेख होने के लिए किसी दो को जोड़ने पर वह तीसरा के बराबर हो जाना चाहिए, अर्थात हम देख रहे हैं कि AC बराबर AB plus BC है, तो AC है 5 √5 बराबर AB का मान है 2 √5 जोड़ BC का मान आया 3 √5, तो ये 5 √5 बराबर 2 और 3 5 √5 ये बराबर हो गया। इसका मतलब है कि ये संरेख है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 7 का 2। इसे भी हम एक ग्राफ पे पहले बना लेते हैं फिगर, ताकि क्वेश्चन को हल करने में सुविधा होता है। ये A, ये B और ये C। A हो गया 5, 1, B हो गया 1, -1 और C हो गया 11, 4। अब हम सबसे पहले AB निकालेंगे, फिर BC निकालेंगे, फिर उसके बाद हम AC को निकालेंगे, फिर हम देखेंगे कि यह संरेख है या नहीं। तो AB निकाल लेते हैं। AB बराबर root under x2 minus x1 का होल स्क्वायर प्लस y2 minus y1 का होल स्क्वायर अंडर रूट, ये x1 y1 और ये x2 y2। x2 का मान 1 माइनस x1 का मान 5 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान -1 माइनस y1 का मान 1 का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब 1 और -5 -4 स्क्वायर प्लस -1 -1 -2 का स्क्वायर अंडर रूट, माइनस का स्क्वायर प्लस 4 का 16 प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस 2 का हो जाएगा 4 और 16 4 मिलकर 20 और 20 को हम 2 रूट 5 लिख सकते हैं। अब इसी प्रकार हम BC निकालते हैं। BC बराबर root under x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब x2, अब हम इसे x1 और y1 और इसे हम x2 और y2 कर देते हैं। x2 का जो मान होगा 11 माइनस x1 का मान 1 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 4 माइनस y1 का मान -1 का होल स्क्वायर। रूट है तो रूट कर लेते हैं। 11 से 1 हटाएंगे तो 10 का स्क्वायर प्लस 4 है तो 4 माइनस माइनस प्लस 1 का होल स्क्वायर और ये रूट है तो रूट हो जाएगा। अब 10 का हो जाएगा 100 और प्लस 4 1 5, 5 का स्क्वायर 25, अर्थात ये 125 हो जाएगा और 125 को 5 रूट हम 5 लिख सकते हैं। अब हम AB और BC निकाल लिए, तो अब हम AC निकालेंगे। तो AC बराबर root under x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। अब ये x2 का मान 11 माइनस x1 का मान 5 का होल स्क्वायर प्लस y2 का मान 4 y1 का मान 1 का होल स्क्वायर अंडर रूट। अब 11 से 5 घटाएंगे तो 6 का स्क्वायर, 4 से 1 गया तो 3 का स्क्वायर। अब 6 का स्क्वायर होता है 36 और 5 3 का हो जाएगा 9, 36 और 9 रूट में 45, 3 रूट 5 इसको हम लिख सकते हैं। अब हम देख रहे हैं कि ये जो BC है, BC बराबर AB plus AC। BC का मान 5 रूट 5, AB का मान है 2 रूट 5 और प्लस AC का मान है 3 रूट 5, अर्थात 5 रूट 5 बराबर यह भी 5 रूट 5 आ गया, अर्थात दोनों बराबर है। इसका मतलब है कि यह भी संरेख है। तो फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।